ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय शिव शंभो। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में बहुत स्वागत और आपका बहुत आभार है। आपके मन में कुछ डर हमेशा बने रहते हैं, चाहे वो अपने बच्चे के एजुकेशन को लेकर हो, अपने पति को लेकर हो, पत्नी को लेकर हो, व्यापार को लेकर हो, नौकरी को लेकर हो। एक ऐसा डर जो सामान्य स्थिति से नहीं होता है, आपके मन में एक हमेशा भय, जब भी आप वो बात सोच लेते हैं तब आप खुद के मन में सहम जाते हैं। आपके मन में एक बहुत नकारात्मकता जगह बना लेती है। उस बात को सोचने के बाद आप उस बात से दो तीन दिन तक परेशान होते हैं, बहुत दिनों तक परेशान रहते हैं। ये चीज़ें अगर बार-बार आपके जीवन में घटित हो रही है तो यह बात सीधी सी तय है कि आपके जीवन में इन सब चीज़ों का जो प्रभाव है वो किस ग्रह से हो रहा है, वह तो मैं बताऊंगा ही सही, साथ में इस तरह की परिस्थिति से हमें कैसे बाहर आना है यह भी आपके लिए जानना ज़रूरी है। क्योंकि इस तरह की परिस्थिति अगर किसी भी जातक के साथ बार-बार निर्मित होती रहेगी तो इसके परिणाम बहुत बुरे होंगे। और जो हम मन में सोच रहे हैं, जो चीज़ें हैं, इससे हमारी योग्यताएं कम होती है, इससे हमारे कॉन्फिडेंस लेवल कम होता है, इससे जो चीज़ें हम सही करना चाहते हैं वो सही चीज़ें सही नहीं कर सकते। तो हमेशा एक मन में अज्ञात डर, अज्ञात भय बना रहना, चीज़ों को लेकर, परिवार को लेकर, रिश्तों को लेकर, किसी भी चीज़ को लेकर एक भय हमेशा बना रहना, ऐसी परिस्थितियाँ किसी भी जातक के लिए बहुत घातक है दोस्तों। तो इस वीडियो में बहुत विस्तार से जानेंगे इस तरह की परिस्थितियों से कैसे हमें बाहर निकलना है, कौन से ग्रह इसके लिए दोषी होते हैं, कौन से ग्रहों के लिए हमें काम करना चाहिए, कौन से प्रयोग करना चाहिए कि इन परिस्थितियों से हम बहुत आसानी से बाहर आ जाएं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल से नहीं जुड़े हैं, तो आपसे एक छोटा सा निवेदन है कि चैनल को आप सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें। अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाना, जीवन में कोई तकलीफ, परेशानी या कोई प्रश्न जिसके बारे में आप अपने बारे में जानना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात करें। उसका फीस शुल्क लागू है दोस्तों। जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान पता होना अनिवार्य है। जो भी आपके प्रश्न हो उनके जवाब आपको ज़रूर मिलेंगे। जब कभी भी ऐसी परिस्थिति आपके साथ अगर निर्मित हो रही है, बार-बार इस तरह का अज्ञात डर जो जीवन में बहुत हद तक आ रहा है, तो यह राहु और केतु की एक ऐसी जुगलबंदी है कि व्यक्ति को हमेशा भ्रम में रखती है। हम जो चीज़ें सोच रहे हैं वो सिर्फ कल्पना मात्र में है, उनका वास्तविकता में कोई लेना देना नहीं है। बार-बार उस चीज़ों को सोचकर समझकर एक मन में वैसा ही डर बना के रखना, वैसा भय बना कर रखना, हमारे व्यवहार को उस तरह से ही व्यवहार करना जैसे मानो वो चीज़ हो चुकी है। इससे वर्तमान तो खराब होगा, एक अच्छा रिश्ता भी खराब होगा और जीवन में बहुत से स्ट्रगल झेलना पड़ेगा। तो कभी भी राहु के इस तरह के फेर आप किसी भी जातक के जीवन में पड़ता है तो उसे तुरंत राहु के जप करवा लेना चाहिए अपने लिए, या केतु के जप करवा लेना चाहिए। दूसरी बात है कि जितना हो सके उतना आप सोचने से बचे उस विषय को, क्योंकि जितना आप ज़्यादा सोचने की ओर उस विषय पर जाएंगे तो नकारात्मक ही सोचेंगे, अच्छा आप नहीं सोच पाओगे। और जितना डीप सोचेंगे, जितना सोचेंगे, उतनी ज़्यादा नेगेटिविटी आपके इर्द गिर्द होगी और आपके जीवन में इतना ज़्यादा नेगेटिव इमोशन आपके अंदर आ जाएगा कि आपकी सोचने समझने की जो शक्ति होती, जो पॉजिटिविटी होती, वो सब क्षरण हो जाएगा। तो प्लीज़ ऐसा ना करें। ये राहु का बहुत माया जाल होता है जिसमें व्यक्ति एक भ्रमित जीवन जीता है, भ्रम में जीवन जीता है। तो भ्रम से बाहर निकले, सच के करीब रहें, सामान्य सी चीज़ों को यकीन करके आगे बढ़े, सामान्य जो चीज़ें होती उनको बस बेसिक्स पर रहें, आगे डीप थिंक ना करें। दूसरा है कि इस परिस्थिति के लिए गुरु मंत्र का जप भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं हमेशा अपने हर वीडियो में ये बात कहता हूँ कि नहीं है तो नमः शिवाय का जाप आप अवश्य रूप से करें। अगर ऐसा फिर भी बार बार आप नहीं निकल पा रहे इस तरह की नेगेटिविटी से, तो आपको राम रक्षा स्त्रोत रोज नियमित पढ़ना चाहिए, उससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो ये प्रयोग करने से आपके जीवन में बहुत फ़ायदा मिलेगा। नमः शिवाय।